नमस्कार, जय हिंद। क्या आपने SUICIDAL BAG का नाम सुना है? SUICIDAL BAG जो हमारे सेल में होता है। आपने बिल्कुल सही सुना, हमारे सेल में एक SUICIDAL BAG होता है जो हमारे सेल को ख़त्म कर देता है और उसका नाम है lysosome. Lysosome को हम लोग suicidal bag of the cell कहते हैं। रीज़न क्या है उसका कि वो हमारे सेल के ओल्ड हो जाने पे या डैमेज हो जाने पे, ख़राब हो जाने पे कुछ ऐसे एंजाइम्स को रिलीज़ करता है जो कि सेल को ही ख़त्म कर देता है। इसीलिए इसको हम लोग suicidal bag of the cell भी कहते हैं। ये जो lysosome होता है वो ज़्यादातर eukaryotic organisms में पाया जाता है। दो प्रकार के सेल होते हैं, एक यूकैरियोटिक और एक प्रोकैरियोटिक। You, eukaryotic cell का जो nucleus मेम्ब्रेन होता है वो प्रॉपरली डेवलप्ड होता है और प्रोकैरियोटिक का डेवलप नहीं होता। लेकिन lysosome जो है वो सभी के सभी प्रकार के लगभग eukaryotic ऑर्गेनिज्म में पाया जाता है। और ये जो lysosome होता है, ये lysosome एक मेम्ब्रेन बाउंडेड cell organelle होता है। मेम्ब्रेन बाउंडेड का क्या मतलब है कि उसको चारों तरफ से एक मेम्ब्रेन कवर करके रखता है और उसको बाहर के एनवायरनमेंट से सेपरेट करता है। Lysosome जो है वो हमारे बॉडी में digestion का काम करता है, सेल digestion का, कोई और digestion नहीं, सेल digestion. सेल digestion मतलब सेल को ही डाइजेस्ट कर जाना, ठीक है। तो अब ये lysosome जो होता है ये किस प्रकार से सेल को डाइजेस्ट करता है? हमने अभी बताया कि जब सेल खराब हो जाता है या फिर डैमेज हो जाता है या फिर ओल्ड हो जाता है तो उस केस में lysosome उसको डिस्ट्रॉय कर देता है, खत्म कर देता है। और lysosome जो होता है वो कुछ प्रकार का hydrolytic acids को रिलीज करता है, कुछ एंजाइम्स को रिलीज करता है, और वो एंजाइम्स जो होते हैं वो उस पूरे के पूरे worn out cell, damage cell या ओल्ड सेल को डाइजेस्ट कर जाते हैं, ख़त्म कर देते हैं, और फिर बाद में नया सेल जो होता है वो सेल डिवीजन से बनता है। तो ये काम होता है lysosome का। Lysosome जो होता है वो हमारे बॉडी में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। वो रोल क्या है? तो जैसे कि हमको पता है कि अगर हमारे बॉडी में कोई डैमेज सेल है जिसका कोई फंक्शन नहीं है, जो कोई काम नहीं करता है, बस पड़ा रहता है, तो वो हमारे बॉडी के लिए क्या है, बेकार है। तो अगर वो सेल ख़त्म नहीं होगा तो फिर बहुत सारे अलग-अलग बीमारियां भी हो सकती हैं। तो उस सेल को ख़त्म करने का काम जो होता है वो lysosome करता है, जिससे कि हमारे बॉडी में जो पुराने डैमेज सेल होते हैं वो ख़त्म होते रहते हैं और कुछ नए सेल हमेशा बनते रहते हैं, जिससे कि हमारा बॉडी जो होता है वो हमेशा क्या रहता है, एक तरह से हेल्दी रहता है। और, अ, इसमें हमारे जो सेल होते हैं वो पर्टिकुलर अपने फंक्शंस को करते रहते हैं। तो lysosome को हम लोग SUICIDAL BAG इसलिए कहते हैं क्योंकि ये अपने ही सेल को जिसमें ये प्रेजेंट होता है उसको डिस्ट्रॉय कर देता है जब वो ख़राब हो जाते हैं। तो ये था हमारा छोटा सा वीडियो lysosome के बारे में। और lysosome के, अ, बारे में आप लोग को क्लास 8 में और क्लास 10th में अच्छे से पढ़ने को मिलेगा। अगर आप वो पढ़ चुके हैं तो बहुत अच्छा, और नहीं पढ़े हैं तो आपने ये वीडियो देख लिया तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। और अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Bye bye, adios.